जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज सुनते हैं सफला एकादशी द्वादशी पारण के दिन Tulsi Mata ki Katha. भगवान विष्णु के पूजन में तुलसी दल का बड़ा ही विशेष महत्व माना गया है। भगवान विष्णु के ऊपर तुलसी दल चढ़ाया जाता है, जिससे कि भगवान विष्णु अति प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों को मनोवांछित फलों को प्रदान करते हैं। तुलसी माता का भगवान शालिग्राम से कार्तिक के महीने में विशेष प्रकार से उनका विवाह भी करवाया जाता है, जिससे कि कन्यादान के समान पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। हिंदू धर्म में तुलसी का बड़ा ही विशेष महत्व माना गया है। कहा जाता है कि जहाँ पर भी तुलसी का पौधा होता है वहाँ पे यम के दूत भी असमय नहीं और आते जाते हैं। गंगा व नर्मदा के जल में स्नान तथा तुलसी का पूजन बराबर माना जाता है। चाहे मनुष्य कितना भी पापी क्यों न हो, मृत्यु के समय जिसके प्राण मंजरी रहित तुलसी और गंगा जल मुख में रखकर निकल जाते हैं, वह पापों से मुक्त होकर वैकुंठ धाम को प्राप्त होता है। जो मनुष्य तुलसी व आंवलों की छाया में अपने पितरों का श्राद्ध अगर करता है, उनके भी पितर मोक्ष को प्राप्त होते हैं। इसलिए तुलसी का बड़ा ही विशेष महत्व माना गया है। तुलसी माता का पूजन करने से भगवान विष्णु का कृपा प्राप्त होता है। तो आइए सुनते हैं Tulsi Mata ki Katha. अगर आप हमें कथा व्रत पूजा के लिए ब्राह्मण दक्षिणा अपने श्रद्धा और सामर्थ्य के अनुसार देना चाहते हो तो आप हमें डिस्क्रिप्शन में जाकर के वहां से गूगल पे, फोन पे या अकाउंट नंबर के माध्यम से आप हमें अपने श्रद्धा और सामर्थ्य के अनुसार ब्राह्मण दक्षिणा प्रदान कर सकते हैं। तो आइए सुनते हैं Tulsi Mata ki Katha. तो बोलिए प्रेम से तुलसी माता की जय, भगवान शालिग्राम की जय, भगवान विष्णु की जय, माता लक्ष्मी की जय। श्रीमद् देवी भागवत पुराण में इसके अवतरण की दिव्य लीला कथा बताई गई। एक बार भगवान शिव ने अपने तेज को समुद्र में फेंक दिया। उससे एक महातेजस्वी बालक का जन्म हुआ। वह बालक आगे चलकर जालंधर के नाम से विख्यात हुआ। वह बड़ा ही पराक्रमी दैत्य राजा बना। उसकी राजधानी का नाम जालंधर नगरी पड़ा। दैत्यराज कालनेमी की कन्या वृंदा का विवाह जालंधर से हुआ। जालंधर महाराक्षस था। अपनी सत्ता के मद में चूर होकर उसने माता लक्ष्मी को पाने की कामना से युद्ध किया, परंतु समुद्र से ही उत्पन्न होने के कारण माता लक्ष्मी ने उसे अपने भाई के रूप में स्वीकार किया। और फिर जालंधर वहां से पराजित होकर वह अब देवी पार्वती को पाने की लालसा से कैलाश पर्वत पर चल पड़ा और भगवान देवादिदेव महादेव का रूप धारण कर वह माता पार्वती के समीप पहुंच गया।
परंतु माता पार्वती ने अपने योग बल से उसे तुरंत पहचान लिया कि यह कौन है और इसके बाद फिर माता पार्वती वहां से अंतर ध्यान हो गई। माता पार्वती ने क्रुद्ध होकर यह सारा वृतांत भगवान विष्णु को कह सुनाया। जालंधर की पत्नी वृंदा अत्यंत ही पतिव्रता स्त्री थी। उसी के पतिव्रत धर्म की शक्ति के कारण जालंधर न तो मारा जाता था और न ही पराजित किसी से हो पाता था। इसलिए जालंधर का नाश करने के लिए वृंदा के पतिव्रत धर्म को भंग करना बहुत जरूरी था। इसी कारण भगवान विष्णु ऋषि का वेश धारण करके उस वन में पहुंच गए जहां की वृंदा अकेली वहां पर भ्रमण कर रही थी। भगवान के साथ दो मायावी राक्षस भी थे, जिन्हें देखकर वृंदा भयभीत हो गई। ऋषि ने वृंदा के सामने पल में दोनों को भस्म कर दिया। उनकी शक्ति देखकर वृंदा ने कैलाश पर्वत पर महादेव के साथ युद्ध कर रहे अपने पति जालंधर के बारे में उस ऋषि रूपी भगवान विष्णु से पूछा। ऋषि ने अपने माया जाल से दो वानर प्रकट किए। एक वानर के हाथ में जालंधर का सिर था तथा दूसरे के हाथ में उसका धड़। अपने पति की यह दशा देखकर वृंदा वहीं पर मूर्छित होकर गिर पड़ी और फिर बाद में जब होश आया तो उन्होंने ऋषि रूपी भगवान से विनती की कि वह उसके पति को जीवित कर दे। भगवान ने अपनी योग माया से पुनः जालंधर का सिर धड़ से जोड़ दिया, परंतु स्वयं भी वह उसी शरीर में प्रवेश कर गए। वृंदा को इस छल का जरा भी पता नहीं चल पाया और जालंधर बने भगवान के साथ वृंदा पतिव्रता का व्यवहार करने लगी, जिससे कि उसका सतीत्व भंग हो गया। ऐसा होते ही वृंदा का पति जालंधर युद्ध में हार गया। जब इस सारी लीला का वृंदा को पता चला तो उसने क्रुद्ध होकर भगवान विष्णु को शिला होने का श्राप दे दिया तथा स्वयं वहीं पर सती हो गई। जहां वृंदा भस्म हुई थी वहां तुलसी का पौधा उगा। भगवान विष्णु ने वृंदा से कहा कि हे वृंदा, हे देवी, तुम अपने सतीत्व के कारण मुझे लक्ष्मी से भी अधिक प्रिय हो गई हो। अब तुम तुलसी के रूप में सदा मेरे साथ ही रहोगी। जो मनुष्य भी मेरी शालिग्राम रूप के साथ तुलसी का विवाह करेगा वह इस लोक और परलोक में विपुल यश को प्राप्त कर पाएगा। जिस घर में भी तुलसी होती है वहां यम के दूत भी असमय नहीं आ जा सकते। गंगा व नर्मदा के जल में स्नान तथा तुलसी का पूजन बराबर माना जाता है, चाहे मनुष्य कितना भी पापी क्यों न हो। मृत्यु के समय जिसके प्राण मंजरी रहित तुलसी और गंगा जल मुख में रखकर निकलता है, वह सभी पापों से मुक्त होकर और अंत में वैकुंठ धाम को प्राप्त होता है। और जो मनुष्य तुलसी व आंवलों की छाया में अपने पितरों का श्राद्ध कर्म करता है, उसके पितर को भी मोक्ष की प्राप्ति होती है। और तुलसी की कथा सुनने से या तुलसी का पूजन करने से अनंत गुना पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। इससे भगवान विष्णु का भी कृपा प्राप्त होता है। तो बोलिए प्रेम से तुलसी माता की जय, भगवान शालिग्राम की जय, भगवान विष्णु की जय, माता लक्ष्मी की जय। इसी प्रकार से जो भी भक्त, जो भी जातक सच्ची श्रद्धा के साथ, नियम और निष्ठा के साथ तुलसी माता का पूजन करते हैं, भगवान विष्णु का पूजन करते हैं, उनके ऊपर प्रभु का कृपा सदैव बना रहता है। भगवान सभी प्रकार की इच्छाओं को पूर्ण करते हैं। तो आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को लाइक और अपने मित्रों तथा दोस्तों के साथ शेयर करें। सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।